अरुफिक्स One Plus 8, Camera Not Working Problem नमस्कार दोस्तों, स्वागर आप सबीका त्कराच येटूब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपकी डिवाईस में कैमरा काम नहीं कर रहे तो आप जो है दोस्तों कैसे इस प्राप्लिम को सॉल्फ कर सकते हैं आज के इस वीडियो पर मैं आपको solution बताने वाला हूँ ठीक है वीडियो को अंतक देखे दोस्तों जो भी मैं आपको solution बताऊंगा उसको आप step by step follow करते जाएगा और आपका जो camera के issue है वो definitely fix हो जाएगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe करते हुए bell icon को click करें और अगर आप online पैसा कमाना चाते हैं तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आपकी camera के related कोई भी problem आते तो सबसे प करने के बात दोस्तों आपको क्या करना है सेटिंग पर जाना है स्क्रॉल डाउन कर देना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको apps and notification पर जाना है और see all apps पर click करें उसके बाद दोस्तों आपको next पर camera open कर लेना है यहाँ पर storage पर जाए clear storage पर क्लिक करके ok कर दीजीगा ठी इसी दोस्तों आपका data clear हो जागा camera का आप बेग करें दुबारा से जाके check out करके देखें दोस्तों problem solved हो चुका होगा by any chance अगर आपका problem solve नहीं होते है तो mobile को safe mode पे reboot कर लिजीए कैसे करना है power button को press and hold कीजिए आपको यह option मिलेगा power off के button पे 2 second click करके रखना है दबा के रखना है वहाँ पे आपको मिलेगा safe mode तो आप ok करके इसको follow कर लिजीए ठीक है तो safe mode पे reboot करके देखें अगर इससे काम ब system पर क्लिक करें software को update करके देखें software update करने के बाद दोस्तों इस तरीके का जो problem है वो solved हो जाते है ठीक है बाइए इनी चांस माने जैसे software भी update करके देखा सारे solution follow करके देखा फिर भी आपके जो camera है वो काम नहीं कर रहा है तो आप दोस्तों system पर क्लिक कीजिए reset पर जाएए erase all data पर क्लिक करके आपको सारे data को erase कर देना है clear कर देना है उसके बाद आपका problem solve हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने problem को fix कर सकते हैं उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा thanks to watching